नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Technical Punit में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Kotak Bank Credit Card के एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हो। दोस्तों अगर आपने नया Credit card के लिए अप्लाई किया हुआ है, अगर आपको किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, आप आपको बैंक की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल पा रहा है, आपका Credit card बना है या नहीं बना है, क्या स्टेटस है, तो किस तरीके से आप वो स्टेटस ट्रैक कर सकते हो, तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। और दोस्तों अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आप लोग हमारी वीडियो को देखते तो जरूर हो लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हो। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि यहाँ पे आपको हर तरह की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो मिलती हैं। तो दोस्तों या वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ, जिस एप्लीकेशन का नाम है क्रेड। दोस्तों इस ऐप का इस्तेमाल करके आप अपने Credit card के सारे बिल्स पेमेंट कर सकते हो और यहाँ पे अच्छा खासा कैशबैक भी आप अर्न कर सकते हो। यहाँ पे मैं आपको अपनी अभी तक की अर्निंग दिखाऊंगा। तो मेरे को सिर्फ दो महीने हुए हैं इसको यूज़ करते हुए और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने अभी तक इसके अंदर छः हज़ार से ज़्यादा रुपये मैंने यहाँ पे कैशबैक अर्न कर लिया, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो ये काफ़ी बढ़िया ऐप है, इससे आप अपने Credit card के सारे बिल पेमेंट कर सकते हो, सारे कार्ड को ऐड करके आप सभी के बिल भर सकते हो और कैशबैक भी अर्न कर सकते हो। इसके साथ साथ दोस्तों आप स्कैन पे करके भी, अगर आप कहीं से कोई दुकान से कोई सामान परचेस कर रहे हो, ग्रॉसरी खरीद रहे हो, तो वहाँ पे स्कैन पे करके भी आप यहाँ पे कैशबैक ले सकते हो। तो सिर्फ दो महीने के अंदर यहाँ पे देख सकते हो मैंने छः हज़ार छः सौ इकतालीस रुपये यहाँ पे अर्न कर रखे हैं। तो अगर आप भी इस एप्लीकेशन का यूज़ करना चाहते हो तो इसको डाउनलोड कर लेना, लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक एप्लीकेशन का लिंक दिया है, ठीक है। तो वो जो एप्लीकेशन है, तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों Credit card का स्टेटस को ट्रैक करने के लिए मैंने आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक लिंक दिया है, उस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो आपका क्रोम ब्राउज़र ओपन हो जाएगा और आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या चूज़ करना है, यहाँ पे सिलेक्ट प्रोडक्ट में आप यहाँ पे जाके Credit card को चूज़ कर लोगे। देन उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट आइडेंटिफायर में आप यहाँ पे अगर आपके पास एप्लीकेशन नंबर है तो एप्लीकेशन नंबर आप चूज़ कर लोगे, अगर आपके पास फॉर्म नंबर है तो फॉर्म नंबर चूज़ कर लोगे, या फिर अपना मोबाइल नंबर या फिर अपना डेट ऑफ बर्थ भी डाल के आप स्टेटस को ट्रैक कर सकते हो। तो मेरे पास एप्लीकेशन नंबर है तो मैं यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर को डाल लेता हूँ और यहाँ पे मैंने अपना एप्लीकेशन नंबर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे अपना एप्लीकेशन नंबर डाल दिया है, उसके बाद आपको सबमिट करना है। तो थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैंने अपना एप्लीकेशन नंबर सबमिट कर दिया है। तो फाइनली यहाँ पे देखो मेरे Credit card का एप्लीकेशन यहाँ पे शो कर दिया है। तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि मैंने Credit card के लिए अप्लाई किया है, मेरा फर्स्ट नेम, मेरा लास्ट नेम, किस डेट को मैंने अप्लाई किया था और डिसीजन डेट क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे 22 अगस्त 2023 को मैंने मेरा डिसीजन यहाँ पे निकला था। जो मेरा जो एप्लीकेशन नंबर है, regret to inform you that your application is not approve, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेरा जो मैंने अप्लाई किया था Kotak Credit card के लिए, तो यहाँ पे मेरा Credit card जो है रिजेक्ट हो गया है, मेरा यहाँ पे कार्ड नहीं बनेगा। तो दोस्तों ऐसे केस में आपको क्या करना है, अब आपको अगले छः महीने के बाद ही अप्लाई करना होगा, ठीक है। तो अगर आपका भी Credit card रिजेक्ट हुआ है तो अगले छः महीने के बाद आप दोबारा से रीअप्लाई कर सकते हो।
बार बार अप्लाई कभी मत करना, क्योंकि इससे आपका सिविल स्कोर डाउन होता है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आप अपने Credit card के एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हो। तो दोस्तों लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाइए और जा करके क्रेडिट ऐप को डाउनलोड कीजिए और ढेर सारा कैशबैक आप लोग अर्न कीजिए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।